Bollywood actor Kunal Khemu के साथ बीच सड़क पर न सिर्फ बदतमीजी की गई, बल्कि उन्हें सरेआम गालियां भी दी गईं। सोहा अली खान के पति और सैफ अली खान के जीजा Kunal Khemu के साथ आज जो Mumbai की सड़कों पर हुआ, उस पर पुलिस अपनी नज़र सख्ती से बनाए हुए है। कुणाल ने बताया कि वो सोहा अली खान और अपनी बेटी इनाया के साथ ब्रेकफास्ट के लिए जा रहे थे, तभी उनके साथ ये घटना हो गई। कुणाल ने इस बारे में अपने एक ट्वीट में लिखा है, आज सुबह नौ बजे मैं अपनी पत्नी, बेटी, पड़ोसन और उनकी दोनों बच्चियों को ब्रेकफास्ट के लिए लेकर जुहू जा रहा था। एक कार ड्राइवर पागलों की तरह गाड़ी चला रहा था। ना सिर्फ वो घड़ी घड़ी हॉर्न मार रहा था और ओ, ना सिर्फ वो घड़ी घड़ी हॉर्न मार रहा था और ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा था, बल्कि उसने मेरी गाड़ी के आगे अचानक अपनी गाड़ी लगाकर रोक दी थी। ऐसा करके उसने सिर्फ अपनी ही नहीं बल्कि हमारी सेफ्टी को भी खतरे में डाल दिया। मैंने हमारी गाड़ियों की टक्कर होने से बचाने के लिए जोर से ब्रेक मारा। हमारे बच्चों के लिए पल बेहद ट्रैमेटिक था। उस शख्स ने गाड़ी से बाहर आकर हमें मिडिल फिंगर दिखाई और साथ ही गालियां भी दी। जब तक इसे रिकॉर्ड करने के लिए मैंने अपना फ़ोन निकाला, वो गाड़ी में बैठा और चला गया। मैं Mumbai पुलिस से आग्रह करता हूं कि इस शख्स पर एक्शन ले। कुणाल की शिकायत पर Mumbai पुलिस ने फटाफट इस मामले पर कार्रवाई शुरू कर दी है। हालांकि इस गाड़ी को देखकर लग रहा है कि ये कोई अमीर ज़्यादा ही है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।